हेलो नमस्ते everyone, my name is Nalini and welcome to my kitchen. आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही काम की चीज़ लाई हूँ। ये है idli के बैटर की रेसिपी, लेकिन इसमें कुछ सीक्रेट इंग्रेडिएंट होते हैं जो कोई भी नहीं जानता है। जो फाइव स्टार में अन्ना शेफ होते हैं ना, वो लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। और लुक एट this, आप ये देख ही रहे होंगे बैटर में किस तरह की जाली पड़ी है। आप सभी व्यूवर्स ने मुझसे idli के सही बैटर की रेसिपी मांगी है। बैटर बनाते वक्त कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना होता है और बैटर बनाने के बाद भी कुछ चीज़ों का ध्यान में रखना होता है जो कि लोग फॉलो नहीं करते हैं, इसीलिए उनकी idli फूली फूली नहीं बनती है। तो आइए देखते हैं वो सीक्रेट तरीका। इसके लिए खास चावल इस्तेमाल में होता है। ये देखिए, ये कुछ मोटा है और थोड़ा छोटा है। ये idli राइस के नाम से फेमस है। अगर आप किसी ग्रॉसरी शॉप में जाएंगे ना तो ये आपको आसानी से मिल जाएगा। आप उनको बोलना idli राइस ही दे। और ये देखिए कुछ इस तरह के पैकेट में आता है। मैं हमेशा यही मंगा के रखती हूँ और इसी से idli बनाती हूँ। अगर ये चावल नहीं है तो आप छोटा और मोटा चावल ले, या नया चावल हो ना तो वो idli के लिए परफेक्ट होता है। अब मैं यहाँ पे तीन कप राइस ले रही हूँ। मेज़रमेंट का ध्यान रखिएगा, उसके लिए कटोरी कप कोई भी हो सकती है। तीन कप के हिसाब से मैं इसमें डालूंगी एक छोटी चम्मच मेथी दाना। मेथी दाना से फर्मेंटेशन भी बहुत अच्छा होता है, तो इसको बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा। अब इसको दो से तीन बार अच्छे से धो लें ताकि सारी गंदगी चावल की निकल जाए और ये साफ़ हो जाए। ये देखिए, मैंने तीन पानी से इसको अच्छे से धो दिया है और इसे मैं भिगो दूंगी। अगर आप तीन कप चावल ले रहे हैं तो आधा कप उड़द दाल लें। मैं यहाँ धुली हुई उड़द दाल ले रही हूँ और इसे भी अच्छे से धो करके भिगो देंगे। याद रखिएगा, चावल और उड़द की दाल अलग-अलग भिगोइएगा। अलग-अलग भिगोने का रीज़न ये होता है कि जब आप चावल पीसते हैं तो वो थोड़ा जल्दी पिस जाती है और दाल को पीसने में थोड़ा टाइम लगता है, तो इसे हम भिगो करके साइड रख देंगे। अब हमें चाहिए दो चम्मच, दो छोटी चम्मच साबूदाना, ज़्यादा नहीं, इसको बस दो छोटी चम्मच लेना है। ये है वो सीक्रेट इंग्रेडिएंट जिससे आपकी idli मोर हेल्दियर बनेगी, बहुत ज़्यादा जाली वाला बनेगा और ज़्यादा टेस्टी बनेगा। यकीन मानिए, ये एक बार करके देखिएगा और इसे ओवरनाइट आप सोक करके रखिएगा, नहीं तो कम से कम छः से सात घंटा तो ज़रूर सोक करने के लिए रखिएगा ताकि ये अच्छे से फूल जाए। इसके बावजूद हम बहुत सारी और गलतियां करते हैं। हम क्या करते हैं कि भिगोते वक्त या पीसते वक्त नमक डाल देते हैं। हमें ये गलती भी बिल्कुल नहीं करनी है। ये सारी चीज़ें अच्छे से फूल गई हैं मैंने, और इसको अब पीसेंगे। तो सबसे पहले हम दाल को पीसेंगे। वैसे तो कोशिश करेंगे इसमें कम से कम पानी डालें, क्योंकि हमें इसका एक थिक बैटर ही तैयार करना है। लेकिन पीसते वक्त मैं इसमें दो से तीन चम्मच पानी डालूँगी, उसके बाद ही इसका बिल्कुल महीन पेस्ट बना लूँगी। अभी मैंने इसको दरदरा ही रखा है और साथ में ना इसमें डाल देंगे साबूदाना। साबूदाना दाल के साथ पीसेंगे तो बहुत अच्छे से पिस जाएगा, तो थोड़ा-थोड़ा करके डालें, ये देखिए इस तरीके से, और उसके बाद इसका एक बहुत ही महीन पेस्ट बना लें। ये देखिए कुछ इस तरीके का। अगर आप इसे टच करेंगे ना तो हाथ में बिल्कुल मखमली सा टेक्सचर आएगा। आप प्लीज़ पूरा वीडियो देखना, क्योंकि कुछ और भी चीज़ें हैं जो मैं वीडियो के दौरान में बताऊंगी, अब वो प्रोसेस के दौरान ही आपको बताते जाऊंगी। अब इस पेस्ट को एक भगोने में निकाल लें। बर्तन थोड़ा बड़ा ही लें, क्योंकि फर्मेंटेशन के बाद ये थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ जाता है, इसीलिए छोटा बर्तन लेंगे तो ये बाहर की तरफ आएगा। इसी तरीके से दाल और साबूदाना आप पीस लें। अब आती है चावल की बारी। थोड़ा-थोड़ा करके ही चावल पीसे ग्राइंडर में। अगर आप ज़्यादा डाल के पीसने की कोशिश करेंगे तो कई बार ग्राइंडर जल जाता है। खासकर मैं ये बात बिगनर्स को बताना चाहती हूँ। बस एक से दो चम्मच डालिए पानी और इस तरह का बिल्कुल महीन और थिक बैटर आप तैयार कर लें। ये देखिए, जब आप टच करेंगे तो कोई भी आपको चावल का पार्टिकल नज़र नहीं आएगा। आप अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो कैसा लग रहा है आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर। अगर अच्छा नहीं भी लग रहा है तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन बताइएगा ज़रूर। जब सारा बैटर पिस जाए आपका, उसको अच्छे से आप मिक्स कर लें। अब यहाँ पे लोग नमक डाल देते हैं, ये गलती नहीं करनी है। यहाँ पे डालना है एक चम्मच पिसी हुई चीनी। वैसे आप नॉर्मल दाना वाला चीनी भी डाल सकते हैं, लेकिन अगर पिसा चीनी हो तो आप उसको डालिएगा। इससे फर्मेंटेशन बहुत तेज़ी से होगा और जो इडली का टेस्ट है ना, वो ऑथेंटिक साउथ इंडियन टेस्ट आपको आएगा। बस इसको अच्छे से मिक्स करके ढक करके किसी गर्म जगह पे रख दें। अगर हो सके तो ओवरनाइट रखिए, उससे फर्मेंटेशन बहुत अच्छा आता है। लुक एट this, मैंने पूरी रात के लिए इसको रखा, दो गुना साइज हो चुका है और यही हमको चाहिए। अगर फर्मेंटेशन अच्छे से नहीं होगा तो इडली बिल्कुल सॉफ्ट नहीं बनेगी। और अब इडली ये देखिए कितना अच्छी बनेगी, क्योंकि इसमें आ गए हैं जाली और बबल्स जो कि चीख चीख के बोल रहे हैं कि अब इडली बना लो। और बिल्कुल तैयार है ये इडली का बैटर। अब इसके बाद जब इडली बनेगी ना तो बहुत ही फूली फूली बिल्कुल रुई के जैसे मुलायम बनेगी। जब इडली बनाना हो तभी नमक डालिए। नमक अगर पहले डालेंगे तो ये फूलेगा नहीं बैटर, तो इस बात का आप ध्यान रखना। और हल्के हाथों से मिलाइएगा इसको, प्रॉपर मिला करके आप इडली बनाइएगा।
ये सीक्रेट चीज़ आपको किसी वीडियो में लोग नहीं बताते हैं, जिसकी वजह से कई बार आप लोगों की इडली अच्छी नहीं बनती है। अब ना तो मैंने यहाँ पे इनो इस्तेमाल किया, ना बेकिंग पाउडर, ना बेकिंग सोडा, लेकिन देखिए परफेक्ट जाली बन रही है, उस पर एयर बबल्स अच्छे से आ गए और ये इडली बनाने के लिए बिल्कुल रेडी है। आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं तकरीबन एक हफ्ते के लिए, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। एक बात मैं बताना चाहती हूँ, वीडियो लंबा हो चुका है। इस बैटर से इडली कैसे बनाएं वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, तब तक स्टे ट्यून्ड।